Hello friends, welcome back to colour of threads. आज मैं आपके साथ Gotta Patti और Lace के साथ Palazzo Pant का एकदम नया और खूबसूरत डिज़ाइन रेडी करके बताऊंगी। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो डिज़ाइन रेडी करने के लिए Palazzo Pant में से ही ये मैंने फैब्रिक Patti कट की है और इसके बैक साइड पर मैंने पेस्टिंग लगा दी है प्रेस के साथ। जितनी आपकी पैंट की मोरी है उतनी आपने लंबाई कट कर लेनी है और चौड़ाई इसकी साढ़े चार इंच की है। अब इस Patti को हमने उल्टा कर लेना है और इसके बैक वाली साइड पर हमें अपना पैटर्न ड्रॉ करना है। तो सबसे पहले एक साइड से इस पर लाइन ड्रॉ करना शुरू करेंगे। इस पर हमने तिरछी लाइनें ड्रॉ करनी है। तो पहले एक लाइन ड्रॉ करेंगे। अब दूसरी वाली लाइन पर हमने एक इंच का गैप रखना है। तो सारे फैब्रिक के ऊपर आपने एक इंच के गैप पर ऐसे तिरछी लाइनें ड्रॉ कर लेनी है। तो एक साइड की हमने लाइंस ड्रॉ कर ली है। अब दूसरी वाली साइड से यानी कि ऑपोजिट वाली साइड से इस पर लाइन ड्रॉ करनी है और इस पर भी हमें एक इंच का गैप ही लेना है। तो ऐसे हमने सारे फैब्रिक के ऊपर लाइंस ड्रॉ कर ली हैं। तो जो हमने पैटर्न ड्रॉ किया है इस पर हमने डिज़ाइनिंग करनी है। तो डिज़ाइनिंग के लिए यहाँ पर मैंने Gotta Patti ली है और इस Gotta Patti को हमने फिरकी में फिल करना है। तो ऐसे मैंने एक खाली फिरकी को लिया है। इस पर हमने Gotta Patti को बिल्कुल टाइट टाइट फिल करना है और इसे आपने हाथ से ही फिल करना है और बिल्कुल आपने टाइट फिल करना है जिससे आपकी जो ज़्यादा Gotta Patti इसमें फिल होगी। तो ऐसे आपने बॉबिन को पूरा फिल कर लेना है और अब इसे डिब्बी फिरकी में डाल देंगे। अब इस साइड वाला जो छोटा सा पेज होता है ना, इसको हमें लूज़ कर लेना है। ज़्यादा लूज़ नहीं करना है, बिल्कुल थोड़ा सा लूज़ करना है जिससे हमारा Gotta Patti इसमें से आसानी से निकल जाए। अब इस साइड से ऐसे Gotta Patti को निकाल लेंगे और अब इस डिब्बी फिरकी को मशीन के नीचे डाल देंगे और ऊपर वाली साइड पे मैंने ऐसे सिंपल थ्रेड को रखा है। Gotta Patti को आपने ऐसे पहले निकाल लेना है। तो फैब्रिक Patti के ऊपर हमने जो पैटर्न ड्रॉ किया था अब इस पर सिलाइयाँ लगाएंगे। तो सिलाई आपकी बिल्कुल लाइंस के ऊपर आनी चाहिए। और सिलाई लगाने के बाद ना आपने इस तरीके से Patti को थोड़ा ही खींचना है जिससे आपकी Patti ज़्यादा वेस्ट नहीं होगी और आपको बार-बार Gotta Patti फिरकी में फिल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपके पास एक्स्ट्रा फिरकी है तो उस एक्स्ट्रा फिरकी में आपने पहले ही Gotta Patti को फिल करके रखना है जिससे आपका ये पैटर्न काफ़ी जल्दी रेडी हो जाएगा। और सिलाई लगने के बाद इस तरीके से सीधी साइड से हमारी ये डिज़ाइनिंग दिखेगी। तो बाकी बची लाइंस पर भी हमने सिलाइयाँ लगा लेनी है। तो एक साइड की हमने यहाँ पर सिलाइयाँ कंप्लीट कर ली है और सीधी वाली साइड से देखिए ये कितनी ब्यूटीफुल लग रही है, एकदम एम्ब्रॉयडरी के जैसे ये दिख रही है। अब हमें जो दूसरी वाली साइड पर भी इस पर लाइंस ड्रॉ कर लेनी है। और दोनों सिलाई लगने के बाद ये हमारा खूबसूरत सा पैटर्न रेडी है। अब इसकी दोनों साइड को हमें थोड़ा-थोड़ा ट्रिम कर देना है जिससे हमारे बॉटम में और फिनिशिंग ऐड हो जाएगी।
और ट्रिम होने के बाद इसकी चौड़ाई बची है चार इंच की। अब इस पर हमने लेस अटैच करनी है। ये मेरे पास लेस है हाफ़ इंच की, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी लेस ले सकते हैं। तो इस लेस को हमने इस तरीके से उल्टा करके रखना है बॉटम के ऊपर, इस तरीके से अंदर की तरफ, और पट्टी के हाफ इंच के गैप पर लेस को रखेंगे और लेस के बिल्कुल किनारे पर हमें ये सिलाई लगानी है। और सिलाई लगने के बाद लेस को ऐसे सीधा करना है और इसकी सीधी वाली साइड पर भी हमें सिलाई लगा देनी है बिल्कुल किनारे पर, और दूसरी वाली साइड पर भी बिल्कुल ऐसे ही हमें लेस अटैच करनी है और इसे भी सीधा करके ऊपर वाली साइड पर सिलाई कर देंगे। दोनों साइड की लेसेस अटैच होने के बाद ये ब्यूटीफुल सा बॉर्डर हमारा रेडी हो चुका है। अब इस रेडी बॉर्डर को Palazzo Pant के बॉटम पर अटैच करेंगे। ये हमारे प्लाजो के बॉटम वाली साइड है।
तो सबसे पहले आपने बॉटम पर इंटरलॉक या पीको कर लेना है। आपके पास अगर दोनों मशीन नहीं है तो आपने इस तरीके से, जैसे मैंने यहाँ पर बॉर्डर अटैच किया, इस तरीके से अटैच करें। तो सबसे पहले प्लाजो को सीधा रखना है। अब सीधी साइड से हमें कपड़े को हाफ इंच पर इस तरीके से फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद इस पर हमें सिलाई लगा देनी है। और ये सिलाई लगाने के बाद, धुलने के बाद आपके बॉटम के बिल्कुल भी धागे वगैरह नहीं निकलेंगे और आपका पैटर्न बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और सिलाई लगाने के बाद इस रेडी बॉर्डर को हमने इस तरीके से उल्टा करके पैंट पर रखना है।
और नीचे जो फोल्डिंग की है इस फोल्डिंग को छोड़ के ऊपर बॉर्डर को रखेंगे इस तरीके से गैप पर, और बिल्कुल लेस के किनारे पर सिलाई लगाते हुए इस बॉर्डर को बॉटम पर अटैच करना है। अब बॉर्डर को सीधा करेंगे और यहाँ पर लेस के बिल्कुल किनारे पर ऊपर पर हमें सिलाई लगानी है और ये सिलाई आपको बिल्कुल फिनिशिंग के साथ लगानी है। और सिलाई लगने के बाद देखिए कितने फिनिशिंग के साथ हमारा ये बॉर्डर अटैच हुआ है। अब इसकी फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे और फिटिंग की सिलाई लगने के बाद डिज़ाइन हमारा बिल्कुल रेडी है। और इसकी जो तैयार लेंथ है वो है साढ़े चार इंच की। तो आपको प्लाजो लेंथ में इसे साढ़े चार इंच डिज़ाइनिंग के लिए कम कर लेने हैं। सो फ्रेंड्स, ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर हिट कर दें ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you for watching.